दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि दुनिया के सबसे ताकतवर तरीन एयरक्राफ्ट के रूप में फ़िलहाल F-35 एयरक्राफ्टों को देखा जाता है। और F-35 aircraft अपने ताकत के बलबूते पे अब तक कई सारे बड़े बड़े डिफेंस डीलों को जीत चुका है और कई सारे एयरक्राफ्टों को हरा चुका है। पर क्या आप लोगों को पता है कि हाल ही में स्वीडन के तरफ़ से बनाया हुआ Gripen जैसे सिंगल इंजन हल्के वज़न के एयरक्राफ्टों के द्वारा दुनिया के सबसे ताकतवर तरीन कहे जाने वाले F-35 fighter एयरक्राफ्टों को हराया गया। और एक मिलिट्री टेंडर में F-35 aircraft को Gripen एयरक्राफ्टों के सामने बुरी तरीके से हार मानना पड़ा। दोस्तों, मैं यहाँ पे जिस मिलिट्री टेंडर का बात कर रहा हूँ असल में थाईलैंड के एयरफोर्स के तरफ़ से जारी किया गया टेंडर है और मीडिया रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि थाईलैंड के तरफ़ से F-35 एयरक्राफ्टों को खरीदने का इरादा बनाने के बावजूद भी थाईलैंड स्टेल्थ एयरक्राफ्टों को स्किप करते हुए अब स्वीडन से Gripen जैसे एयरक्राफ्टों को खरीदेगा। बेसिकली दोस्तों, मीडिया रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि थाईलैंड के तरफ़ से F-35 fighter एयरक्राफ्टों को रिजेक्ट करते हुए अपने एयरफोर्स के मॉडर्नाइजेशन प्रोग्राम के अंतर्गत ऑफिशियली स्वीडन के Gripen E F एयरक्राफ्टों का चयन कर लिया गया है। और थाईलैंड अब और थाईलैंड अब ऑफिशियली स्वीडन से करीब करीब 10 से 14 यूनिट Gripen एयरक्राफ्टों को खरीदने जा रहा है, जिससे कि करीब करीब एक दशक के बाद स्वीडन को Gripen एयरक्राफ्टों को लेकर सफलता मिला। हालाँकि दोस्तों, इससे पहले भी कई सारे देशों के साथ स्वीडन का Gripen एयरक्राफ्टों को लेकर डील लगभग लगभग फाइनल हो चुका था, लेकिन आखिरी वक्त पे अमेरिकी एयरक्राफ्टों का एंट्री से स्वीडन के हाथ से डील निकल गया। लेकिन इस बार स्वीडन के द्वारा अमेरिका को झटका दिया गया और ये झटका अमेरिका के किसी फोर्थ जनरेशन के एयरक्राफ्टों को नहीं, बल्कि अमेरिका के सबसे ताकतवर तरीन एयरक्राफ्ट मतलब F-35 को लगा। हालाँकि दोस्तों, अगर देखा जाए तो कुछ समय पहले साब ग्रुप के प्रेसिडेंट और सीईओ मिचेल जोहानसन के तरफ़ से भी काफ़ी अधिक फ्रस्ट्रेशन दिखाया गया था, क्योंकि करीब करीब दो साल से उनके द्वारा Gripen एयरक्राफ्टों को एक्सपोर्ट करने को लेकर लगातार प्रयास किया जा रहा था, लेकिन उन्हें इसमें सफलता नहीं मिल रहा था। इवन अगर रॉयल थाई एयरफोर्स के टेंडर को भी देखा जाए तो यहाँ पे Gripen aircraft royal Thai air force के लिए कोई पहला चॉइस नहीं था, बल्कि अपने एफ़ सिक्सटीन एयरक्राफ्टों को रिप्लेस करने के लिए सबसे पहले रॉयल थाई एयरफोर्स के तरफ़ से F-35A एयरक्राफ्टों को ही चुना गया था। अब दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए ये भी बता दूँ कि 12 जनवरी 2022 के दिन थाईलैंड के कैबिनेट के तरफ़ से चार F-35A एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर बजट का अप्रूवल भी दे दिया गया था। हालाँकि उसी साल मई 22 के दिन पेंटागन के तरफ़ से ये घोषणा कर दिया गया कि थाईलैंड के लिए F-35 फ़िलहाल अवेलेबल नहीं है। और इसी वजह से थाईलैंड के तरफ़ से जहाँ पे F-35 के जगह पे J S thirty nine Gripen E जैसे एयरक्राफ्टों को लेके अपना डिसीज़न लिया गया है तो वहीं पे आप लोगों को ये भी जान के रखना चाहिए कि Gripen एयरक्राफ्ट और F-35 एयरक्राफ्टों में भी काफ़ी अधिक अंतर है।
Gripen जहाँ पे एक हल्के वज़न के 4.5 जनरेशन कैटेगरी वाला एयरक्राफ्ट है तो वहीं पे F-35 एक मीडियम वेट क्लास के फिफ्थ जनरेशन का एयरक्राफ्ट है। पर नो डाउट F-35 के जगह में अगर Gripen एयरक्राफ्टों को भी थाईलैंड के द्वारा खरीदा जाता है तो इससे भी थाईलैंड को कई तरीके के फ़ायदा होगा और ओवरऑल थाईलैंड के जो एयरफोर्स है उसे काफ़ी हद तक मॉडर्नाइज किया जा सकेगा। अब दोस्तों, ऐसे में आप लोगों के मन में ये सवाल हो सकता है कि F-35 तो एक ताकतवर तरीन फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट है और इसके बदले अगर Gripen जैसे हल्के वज़न के 4.5 जनरेशन के एयरक्राफ्टों को थाईलैंड के द्वारा खरीदा जाता है तो इससे थाईलैंड को असल में क्या फ़ायदा हो सकता है? दोस्तों, फ़ायदे का अगर लिस्ट को गिनाया जाए तो ये काफ़ी लंबा है, क्योंकि एक तरफ़ जहाँ पे F-35 aircraft काफ़ी कॉस्टली है तो वहीं पे Gripen काफ़ी सस्ता होने के वजह से जिन चार F-35 एयरक्राफ्टों को थाईलैंड खरीदने को लेकर सोच रहा था, उसके जगह में 10 से लेकर 14 की संख्या में Gripen एयरक्राफ्ट थाईलैंड खरीद पाएगा। दूसरी तरफ़ F-35 एयरक्राफ्टों का खाली कीमत ही अधिक नहीं है, बल्कि इन एयरक्राफ्टों के मेंटेनेंस कॉस्ट भी काफ़ी हाई है, जबकि F-35 के कंपैरिजन में Gripen एयरक्राफ्टों के मेंटेनेंस कॉस्ट काफ़ी कम होने के वजह से इन एयरक्राफ्टों के ऑपरेशन से शुरू करके मेंटेनेंस को लेकर भी थाईलैंड को अधिक खर्चा नहीं करना पड़ेगा और चार एयरक्राफ्टों के खर्चे के बदले में थाईलैंड करीब करीब डजन भर एयरक्राफ्टों का उपयोग अपने बेड़े के लिए कर सकेगा। और दोस्तों, चार एयरक्राफ्टों के जगह में अगर एक डजन के आसपास एयरक्राफ्ट रहता है, नो डाउट इससे ऑपरेशनल कैपेबिलिटी अधिक एनहेंस होगा, क्योंकि चार एयरक्राफ्ट हमेशा ऑपरेशनल नहीं रहता और ऐसे में अगर 50 परसेंट से वही अधिक इन एयरक्राफ्टों के ऑपरेशनल अवेलेबिलिटी रहा, तब भी हर समय थाईलैंड के पास तीन एयरक्राफ्ट रहेगा। और नो डाउट तीन एयरक्राफ्टों के द्वारा थाईलैंड दुश्मन के ऊपर अधिक इंपैक्ट नहीं डाल सकेगा, हालाँकि एयरक्राफ्ट चाहे कितने भी ताकतवर तरीन हो। जबकि दूसरी तरफ़ अगर 10 से 14 के संख्या में भी Gripen एयरक्राफ्ट थाईलैंड के बेड़े में आ जाता है और इन एयरक्राफ्टों के भी ऑपरेशनल 60 से 70 परसेंट तक भी हुआ तो हर समय थाईलैंड के पास करीब करीब सात से लेकर दस के संख्या में Gripen एयरक्राफ्ट अवेलेबल होगा, जिसे कि अलग अलग दिशाओं में अलग अलग पर्पोज में डिप्लॉय किया जा सकेगा। इसके अलावा दोस्तों F-35 एयरक्राफ्टों का डिमांड इतना अधिक है और अमेरिका इन एयरक्राफ्टों के एक्सपोर्ट को लेकर इतना अधिक व्यस्त है कि अगर अमेरिका अगर थाईलैंड को F-35 एयरक्राफ्टों को लेकर अनुमति दे भी दिया होता, तब भी एयरक्राफ्टों को हासिल करने के लिए थाईलैंड को पाँच से छह साल का इंतज़ार करना पड़ता, जबकि Gripen एयरक्राफ्टों को लेकर थाईलैंड को इतना लंबा इंतज़ार भी नहीं करना पड़ेगा। और चार एयरक्राफ्टों के मेंटेनेंस और इसके इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए जो खर्चा होने वाला है, लगभग लगभग उतने ही खर्चा में थाईलैंड 10 से लेकर 14 के संख्या में Gripen एयरक्राफ्टों का भी उपयोग कर पाएगा। हालाँकि F-35 फाइटर एयरक्राफ्टों के एयर टू एयर मिसाइलों को लेकर भी कई तरीके के इश्यूज़ है, क्योंकि अभी तक अमेरिका के द्वारा F-35 फाइटर एयरक्राफ्टों में M one twenty AMRAAM के अलावा कोई भी ताकतवर तरीन एयर टू एयर मिसाइलों को इंटीग्रेट नहीं किया गया है, जिस वजह से एम वन ट्वेंटी ही F-35 एयरक्राफ्टों के सबसे ताकतवर तरीन मिसाइल है। जबकि Gripen एयरक्राफ्टों को अगर देखा जाए तो इनमें कई तरीके के ताकतवर तरीन एयर टू एयर मिसाइलों को ऑलरेडी स्वीडन के तरफ़ से इंटीग्रेट किया जा चुका है, जिनमें I R I जैसे शॉर्ट रेंज मिसाइल से शुरू करके एम नाइन साइड वाइंडर और इवन ए डार्टर जैसे short to medium range missile है और सबसे ताकतवर तरीन मिसाइल के रूप में इसमें एमबीडीए के मीटियोर जैसे मिसाइलों का उपयोग किया गया है, जो कि क्षमता, रेंज और इवन टेक्नोलॉजी के मामले में भी अमेरिका के एम वन ट्वेंटी जैसे मिसाइलों से काफ़ी आगे है। हालाँकि दोस्तों, आप लोगों को यह भी जान के रखना चाहिए कि Gripen भी कोई कम ताकतवर एयरक्राफ्ट नहीं है, बल्कि लाइट वेट कैटेगरी के इन एयरक्राफ्टों को दुनिया का one of the most advance एयरक्राफ्टों में से एक के रूप में माना जाता है। इवन हल्के वज़न का ये एयरक्राफ्ट हो सकता है, लेकिन इसके पास रशिया के सुखोई 35 जैसे एयरक्राफ्टों को काउंटर करने का भी क्षमता है और स्वीडन के तरफ़ से Gripen एयरक्राफ्टों में कई तरीके के ताकतवर तरीन एवियोनिक्स और इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंटों का इस्तेमाल किया गया है, जो कि Gripen को टेक्नोलॉजी वाइज लगभग लगभग राफेल के बराबर लाता है। और दोस्तों, हल्के वज़न का होने के बावजूद इन एयरक्राफ्टों के पास हथियारों को कैरी करने का और लॉन्ग रेंज तक मिशनों को अंजाम देने का जो क्षमता है वो काफ़ी हाई है। अब दोस्तों, चलिए थोड़ा Gripen एयरक्राफ्टों के बारे में जानते हैं। बेसिकली दोस्तों, ये जो Gripen एयरक्राफ्ट है, इसे स्वीडन के तरफ़ से 80 के दशक में निर्माण करना शुरू किया गया और इसका जो अर्लियर वर्जन है वो 1988 में अपना फ़र्स्ट फ़्लाइट किया और 1996 में इसे इंट्रोड्यूस किया गया। हालाँकि अब जिन Gripen एयरक्राफ्टों को स्वीडन के तरफ़ से तैयार किया गया है, वो असल में नए वेरिएंट है, जिसे कि J S thirty nine Gripen E F कहा जाता है। बेसिकली दोस्तों, यहाँ पे जो J S thirty nine Gripen E aircraft है, यह असल में सिंगल सीटेड एयरक्राफ्ट है, जबकि J S thirty nine F aircraft twin seated variant है। और इन एयरक्राफ्टों के अगर आकार को देखा जाए तो ई वेरिएंट का लंबाई करीब करीब 15.2 मीटर मतलब 49 फीट 10 इंच है, जबकि एफ़ वेरिएंट का लंबाई करीबन 50 15.9 मीटर मतलब 52 फीट है। जबकि वहीं पे एयरक्राफ्टों के विंग स्पैन करीबन 8.6 मीटर मतलब 28 फीट 3 इंच और हाइट करीबन 4.5 मीटर मतलब 14 फीट 9 इंच है। एयरक्राफ्ट का विंग एरिया करीबन 30 मीटर स्क्वायर मतलब 320 स्क्वायर फीट है, जबकि इसका एम्प्टी वेट 8000 किलोग्राम और maximum take off weight 16,500 kilogram है। जबकि इसके अलावा एयरक्राफ्ट की अगर फ्यूल कैपेसिटी को देखा जाए तो ये इंटरनली करीबन 3400 किलोग्राम के फ्यूल को कैरी कर सकता है और एक्सटर्नली तीन ड्रॉप टैंक के सहारे करीबन 3537 किलोग्राम तक के फ्यूल को कैरी कर सकता है। और एयरक्राफ्ट का टोटल पेलोड क्षमता को अगर देखा जाए तो ये करीबन 7200 किलोग्राम है और इसमें इंजन के रूप में एक जनरल इलेक्ट्रिक के F four one four G E thirty nine E या फिर कहे तो आर एम सिक्सटीन इंजन का उपयोग हुआ है, जिसका ड्राई थ्रस्ट करीबन 61.83 किलोन्यूटन और मैक्सिमम आफ्टर बर्निंग थ्रस्ट करीब करीब 98 किलोन्यूटन है। एयरक्राफ्ट के अगर परफॉर्मेंस को देखा जाए तो हाई ऑल्टीट्यूड में इसके अधिकतम रफ्तार 2100 किलोमीटर पर आवर या फिर कहे तो मार्क टू है, जबकि इसका कॉम्बैट रेंज 1500 किलोमीटर है। एयरक्राफ्ट एरियल रिफ्यूलिंग और ड्रॉप टैंक के सहारे अधिकतम 4000 किलोमीटर के रेंज तक नॉन स्टॉप उड़ान भर सकता है, जबकि इसके सर्विस सीलिंग को अगर देखा जाए तो ये करीबन मीटर या फिर कहे तो 52,000 फीट है। और ये एयरक्राफ्ट प्लस नाइन जी से लेकर माइनस थ्री जी तक दबाव झेल सकता है। पर इन एयरक्राफ्टों का सबसे बड़ी बात यह है कि ये शॉर्ट डिस्टेंस में मतलब करीबन 500 मीटर के रनवे से टेक ऑफ़ कर सकता है और 600 मीटर के रनवे के ऊपर आसानी से लैंड भी कर सकता है। दूसरी तरफ़ एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले अगर हथियारों को देखा जाए तो इसमें 27 मिलीमीटर के एक कैनन का उपयोग किया गया है, जबकि इसके अलावा 10 हार्ड पॉइंट है, जिनमें से तीन हार्ड पॉइंट अंडर फ्यूसलाज, दो दो हार्ड पॉइंट दोनों विंग के अंडर, एक एक हार्ड पॉइंट विंग टिप में और एक डेडिकेटेड हार्ड पॉइंट है जो कि रिकॉनेसन पॉड, फ्लेयर और अन्य इक्विपमेंटों को कैरी करता है। हथियार के रूप में इसमें नौ I R I S T या एम नाइन साइड वाइंडर या फिर ए डाटर जैसे मिसाइलों को कैरी किया जा सकता है, जबकि इसके अलावा अगर देखा जाए तो ये सात एमबीडीए के मीटियोर मिसाइलों को या दो के थ्री फिफ्टी या फिर छह R V S fifteen F जैसे एंटीशिप मिसाइलों को कैरी कर सकता है, जबकि इसके अलावा सात GBU twelve POA two laser guided bomb, आठ मार्क एटी टू बॉम्ब, सोलह GBU thirty nine small diameter bomb या फिर बारह ऑल्टरनेटिव स्मॉल डायमीटर बॉम्ब्स को कैरी करने का क्षमता इन एयरक्राफ्टों के पास है, जबकि अन्य इक्विपमेंटों में इन एयरक्राफ्टों के द्वारा A L Q T L S electronic counter measures pod, digital joint reconnaissance pod, Rafale के रिकॉनेसन पॉड और लाइटनिंग थ्री जैसे टारगेटिंग पॉड को कैरी किया जाता है। और एवियोनिक्स को अगर देखा जाए तो इसमें लियोनार्डो के P S zero five A Raven active electronical scan array radar का उपयोग हुआ है। कुल मिला के दोस्तों अगर देखा जाए तो नो डाउट Gripen एक ताकतवर तरीन एयरक्राफ्ट है, लेकिन Gripen के मुकाबले में F-35 का क्षमता काफ़ी अधिक है, लेकिन इसके बावजूद थाईलैंड के तरफ़ से अब Gripen एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े के लिए खरीदा जा रहा है। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि ये जो Gripen एयरक्राफ्ट थाईलैंड खरीद रहा है, क्या ये अमेरिका के लिए एक बहुत बड़ा झटका है या फिर अमेरिका को इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा? कमेंट करके अपनी राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यही पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।